संविधान की फटाफट सीरीज में मैं आज आपको कैबिनेट मिशन के बारे में बताने जा रहा हूँ। कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे, भारत मंत्री पैथिक लॉरेंस, व्यापार मंडल के अध्यक्ष स्टेफर्ड क्रिप्स और नौवहन विभाग के प्रथम अध्यक्ष लॉर्ड एवी अलेक्जेंडर। और दूसरा तथ्य ये बन रहा है कि संविधान सभा के सदस्यों हेतु प्रांतीय विधानमंडलों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन को स्वीकार किया गया था और प्रांतों और राज्यों से प्रतिनिधित्व के लिए प्रति 10 लाख एक सदस्य भेजे जाने का प्रावधान रखा था। साथ में आपको ये भी बता दूं कि कैबिनेट मिशन ने पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार कर दिया था। इसके साथ ही एक महत्वपूर्ण तथ्य ये बनता है, कैबिनेट मिशन ने ही संविधान सभा के कुल 389 सदस्यों का निर्धारण किया था और तीन वर्ग बनाए थे, के वर्ग, ख वर्ग और ग वर्ग। और इस प्रकार 292 सदस्य ब्रिटिश प्रांतों से थे, 93 सदस्य देशी राज्यों से थे, चार प्रतिनिधि चीफ कमिश्नर क्षेत्रों से थे। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य ये पूछते हैं कि कैबिनेट मिशन ने संविधान सभा में कितने सदस्यों का निर्धारण किया या कितने सदस्य थे। संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। आचार्य जे बी कृपलानी ने डॉक्टर सिन्हा को संविधान सभा की कार्यवाही में आसन ग्रहण करने का अनुरोध किया और डॉक्टर सिन्हा ही संविधान सभा की पहली बैठक के सभापति थे, यानी दूसरे शब्दों में कहें तो अस्थायी अध्यक्ष। संविधान सभा में बोलने वाले पहले वक्ता आचार्य जे बी कृपलानी थे। उस समय जे बी कृपलानी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे और जे बी कृपलानी से आपसे बता दूं कि झंडा कमेटी से भी संबद्ध थे जे बी कृपलानी। और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का निर्विरोध सभापति चुना। संविधान सभा के पहले मनोनीत उपसभापति कह दें या उपाध्यक्ष कह दें थे फ्रैंक एंथोनी, फ्रैंक एंथोनी। और संविधान सभा के पहले निर्वाचित उपाध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। और संविधान सभा के अगर पूछे कि दो उपाध्यक्ष कौन रहे तो संविधान सभा के दो उपाध्यक्ष रहे एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी। संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई 9 दिसंबर 1946 को कुल 207 सदस्यों ने भाग लिया, जिसमें 10 महिलाएं थी। और कैबिनेट मिशन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य है कि 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा ने भारत के भावी संविधान संबंधी उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया और ये वही उद्देश्य प्रस्ताव है जिसे 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा के अंदर रखा था। तो ये संविधान सभा से संबंधित सवाल है। एक सवाल ये पूछा जाता है कि संविधान सभा का बारहवां और अंतिम अधिवेशन, बारहवां और अंतिम अधिवेशन 24 जनवरी 1950 को हुआ था और 24 जनवरी संविधान सभा का अंतिम दिन था, ये दिन अंतिम दिन था। और संविधान सभा के अंतिम दिन अर्थात 24 जनवरी 1950 को संविधान की तीन प्रतियां सभा पटल में रखी गई।
एक हस्तलिखित प्रति अंग्रेजी में थी जिस पर नंदलाल बोस के नेतृत्व में कलाकारी चित्रकारी की गई थी और प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने इटैलिक स्टाइल के अंतर्गत संविधान को हाथ से यानी कैलीग्राफी से लिखा था। और दूसरी अंग्रेजी की छपी हुई प्रति थी, तीसरी हिंदी की हस्तलिखित प्रति थी और दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान की तीन प्रतियों पर हस्ताक्षर किए और सभा अनिश्चित तिथि के लिए स्थगित हो गई, यानी कि 26 जनवरी 1950 को भारतीय गणराज्य यानी कि अंतरकालीन संसद के रूप में इसका आविर्भाव हुआ आविर्भाव हुआ और 26 जनवरी 1950 को प्रातः साढ़े दस बजे तत्कालीन गवर्नर जनरल श्री राजगोपालाचारी ने यह आधिकारिक घोषणा की कि 26 जनवरी 1950 को भारत अर्थात इंडिया संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य होगा। तो संक्षेप में अगर कहें तो संविधान सभा में 9 दिसंबर 1946 से 24 फरवरी 1950, तीन वर्ष 11 माह और 16 दिन तक संविधान सभा अस्तित्व में रही। कुल 12 अधिवेशन हुए और 167 इसकी बैठकें हुई और कुल जो खर्च आया संविधान पर 22 नवंबर 1949 तक उस पर तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपए खर्च हुए। तो ये था भारतीय संविधान से संबंधित कैबिनेट मिशन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। और उससे पहले जो मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था उसका मैं रिवीजन करवा दूं आपको, तो बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि रेगुलेटिंग एक्ट आया सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई, एलिजा इम्पे पहले जज बने। इसके बाद में सत्रह सौ चौरासी के अंतर्गत द्वैत शासन का शुभारंभ हुआ और बोर्ड ऑफ कंट्रोल राजनीतिक मामले देखता था और बोर्ड ऑफ जो डायरेक्टर है वो आर्थिक मामले देखता था। 1813 के एक्ट के माध्यम से ईसाई मिशनरियों को प्रचार की छूट दे दी गई। 1833 के एक्ट के अंतर्गत कंपनी का जो एकाधिकार है, मोनोपोली है, वो खत्म कर दी गई और इसके साथ में लॉर्ड मेकाले विधि सदस्य के रूप के अंतर्गत इसकी नियुक्ति हुई थी। विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने और अठारह सौ तिरपन के एक्ट के माध्यम से योग्यता प्रणाली की शुरुआत हुई भारत में। नॉर्थ कोर्ट ट्रेवलियन प्रतिवेदन, तो ब्रिटेन में तो अगर आपसे पूछे तो ब्रिटेन में तो जो योग्यता प्रणाली अठारह सौ सत्तावन में लागू हो गई, लेकिन भारत में अठारह सौ तिरपन से ही योग्यता प्रणाली की शुरुआत हो गई। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। इसके बाद में अठारह सौ अट्ठावन का जो एक्ट है उसमें आपको पता है कि कंपनी का राज खत्म हो गया और उसकी जगह क्राउन ने यानी कि ब्रिटिश ताज ने ले ली। उसके बाद में अठारह सौ इकसठ का एक्ट आया जिसके अंतर्गत विभागीय व्यवस्था पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत हो गई। 1892 का जो एक्ट था उसके माध्यम से अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत हो गई। 1909 में मार्लेमेंटो एक्ट आया जिससे सांप्रदायिक मुस्लिम सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की गई। 1919 के अंतर्गत द्वैत शासन आया, प्रांतों में द्वैत शासन रक्षित और हस्तांतरित विषयों के अंतर्गत बांट दिया गया। उन्नीस सौ पैंतीस में प्रांतों को स्वायत्तता दे दी गई और केंद्र के अंतर्गत द्वैत शासन लागू कर दिया गया। और उसके बाद के अंतर्गत संवैधानिक विकास के अंदर आगे चलते क्रिप्स मिशन और बाद में कैबिनेट मिशन, जो आज टॉपिक हमने पढ़ा। बहुत बहुत धन्यवाद।